अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं Dr Sahar Chawla, फिर से आपकी खिदमत में हाजिर आपकी बहुत ज़्यादा फरमाइश किए गए टॉपिक पर एक क्रिस्प वीडियो लेकर कि liver को हील करने के लिए fatty liver पर मैं एक वीडियो कर सक कर चुकी हूँ, बहुत डिटेल में कर चुकी हूँ। यहाँ पर मैं बात करने लगी हूँ कि liver को हील करने के लिए, चाहे वो fatty liver है, चाहे वो इन्फ्लेमेशन है, आपके पास आपको कौन से खाने जो है उनको लेने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ कि liver आपके पास टॉक्सिक चीज़ों को स्टोर नहीं करता। इनफैक्ट liver तो आपकी बॉडी का डिटॉक्सिफिकेशन ऑर्गन है। हाँ, जब आपका liver fatty liver में तब्दील हो जाता है, fatty liver में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है, तो बैड न्यूज़ ये है कि क्योंकि आपके पास जो टॉक्सिन्स हैं वो फैट सेल्स में स्टोर होते हैं, तो तब आपके पास liver जो है वो हब बनना शुरू हो जाता है आपकी बॉडी के टॉक्सिन्स इकट्ठे होने का। गुड न्यूज़ आपके पास क्या है? liver एक बड़ा ही ब्रेव, एक बड़ा ही रोबस्ट ऑर्गन है और अगर आपके पास आप अपने फूड से और अपने लाइफस्टाइल से अपने liver की हीलिंग जर्नी कंटिन्यू करते हैं तो liver को हील करना सिर्फ खानों से, जी हाँ आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, बिल्कुल ऑथेंटिक बात सुन रहे हैं, सिर्फ खानों से पॉसिबल है और आपको उसके लिए मेडिसिन्स की ज़रूरत नहीं है, प्रोवाइडेड अल्लाह ना करे कोई आपके पास एडवांस liver सिरोसिस या कोई आपके पास liver कैंसर या कोई ऐसा डिजीज़ नहीं हो गया है, तो fatty liver को आप, liver इन्फ्लेमेशन को आप खाली खानों से रिवर्स कर सकते हैं। liver के आपके पास बहुत सारे फंक्शंस हैं, आपके पास डिटॉक्सिफिकेशन ऑर्गन है, आपके पास बाइल सॉल्ट्स बनाता है जो कि आपके फैट्स को डाइजेस्ट करते हैं, आपके पास बेपनाह हार्मोन्स बनाता है जिसमें आपके पास आपका इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर आ जाता है जो बिल्कुल ग्रोथ हार्मोन जैसे फंक्शंस परफॉर्म करता है, यानी हमारी बॉडी में को फैट बर्न करने में हेल्प करता है, एक एंटी एजिंग हार्मोन है, आपके पास मसल प्रोटीन सिंथेसिस में ये काम आता है। इसके साथ साथ आपके पास liver वो प्रोटीन्स भी बनाता है जो कि आपके जिस्म से हार्मोन्स को और कोलेस्ट्रॉल को, इन सबको ट्रांसपोर्ट करता है और उनके अफेक्ट को बफर भी करता है, इनके अफेक्ट को न्यूट्रलाइज भी करता है। fatty liver के ट्रीटमेंट के लिए जब आप कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग ड्रग्स स्टैटिन्स लेना शुरू करते हैं तो वो कोलेस्ट्रॉल की सिंथेसिस, कोलेस्ट्रॉल का बनना ड्रॉप करते हैं और अगर आप अपनी डाइटरी चेंजेस से इस चीज़ को अचीव नहीं कर रहे और शॉर्टकट ढूंढ रहे हैं, स्टैटिन्स ले रहे हैं, तो याद रखें कि जब कोलेस्ट्रॉल बनना कम हो जाता है आपके पास, तो कोलेस्ट्रॉल आपके पास वो सारे हार्मोन्स भी बनाता है, सारे steroid hormones, estrogen, testosterone, cortisol, उन सब की प्रोडक्शन भी साथ ही बंद हो जाती है। 80% ऑफ कॉर्टिसोल हमारे ब्लड में हमारे liver से आता है और ये वो हार्मोन है जिसके बगैर हम स्ट्रेस सिचुएशंस को अडेप्ट नहीं कर सकते। तो क्या चीज़ स्मार्ट है आपके पास? आपके पास दवाइयाँ लेके अपना कोलेस्ट्रॉल कम करना, ये चीज़ स्मार्ट है fatty liver की ट्रीटमेंट, या फिर आपके पास खानों के ज़रिए fatty liver की ट्रीटमेंट जो है वो ज़्यादा स्मार्ट आंसर है? तो ऑफकोर्स यही ज़्यादा स्मार्ट आंसर है। fatty liver और liver इन्फ्लेमेशन की शुरुआत में आपको जो सिम्टम्स हो सकते हैं, that can be fatigue, that can be lethargy. कुछ लोगों का कॉग्निटिव फंक्शन जो है, यानी उनकी अटेंशन, मेमोरी, फोकस, वो भी डिक्रीज़ होता है। liver फंक्शन अगर आपके पास डिक्रीज है तो बिलीरुबिन लेवल ज़्यादा होने की वजह से जॉन्डिस, आइज़ जो हैं आपकी वो भी येलो हो सकती हैं, इचिनेस भी हो सकती है स्किन में।
And a lot of other things. अब आ जाते हैं हम बेस्ट फूड्स की तरफ जिससे आप अपने liver फंक्शंस को हील कर सकते हैं। And the number one is cruciferous vegetables. Cruciferous vegetables जिसमें आपके पास कैबेज, कॉलीफ्लावर, लेटस, ब्रोकली और ये सारे वेजिटेबल्स आ जाते हैं। इसमें आपके पास एक ज़बरदस्त किस्म के एंटीऑक्सीडेंट केमिकल्स मौजूद होते हैं, ग्लूकोसाइनोलेट्स और सल्फोरेफेंस। सल्फोरेफेंस बहुत ही स्ट्रॉन्ग हेपेटोप्रोटेक्टिव एजेंट हैं, यानी आपके liver को प्रोटेक्ट करते हैं, liver में इन्फ्लेमेशन को, liver में फ़ैट को कम करते हैं। और इसके साथ साथ ये याद रखिए कि जब आप क्रूसीफेरस वेजिटेबल्स को ओवर कुक करते हैं तो सल्फोरेफेन्स जो हैं वो डीएक्टिवेट हो जाते हैं। इसे इन सब्जियों को सिर्फ हल्का सा सौते करें या स्टीम करें, और अगर आप थोड़ा बहुत मस्टर्ड इसमें ऐड करते हैं तो आप इनके इफेक्ट को एक्टिवेट कर सकते हैं। नंबर टू, my favourite, जो कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने भी किया है, गार्लिक, लहसुन। लहसुन आपके पास इतना पावरफुल एंटीबायोटिक, इतना पावरफुल एंटी माइक्रोबियल है। लहसुन को इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि उसका एक क्लोव लिया जाए, उसका छिलका उतारा जाए और उसको आधे घंटे के लिए हवा में रख दिया जाए। एक क्लोव में आपके पास सौ से ज़्यादा सल्फ़र कंपाउंड्स होते हैं। The class of sulphur compounds जो आपके पास लहसुन में होते हैं उसको एलिसिन कंपाउंड्स कहते हैं, और ये बॉडी से सारे इन्फेक्शंस को वॉश आउट करने के लिए काफ़ी है। इसके साथ साथ गार्लिक आपके पास liver से फ़ैट को भी कम करता है और ये बी वन वाइटामिन से लोडेड है। बी वन वाइटामिन हमारे पास फूड को एनर्जी में कन्वर्ट करने में मदद देता है, तो आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक और एक्टिव रहते हैं। नंबर थ्री ऑप्शन आपके पास जो बहुत ज़बरदस्त है, that is turmeric, हल्दी। टर्मरिक से अगर आप मैक्सिमम बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो या तो उसको दूध के साथ लें, क्योंकि दूध में मौजूद जो फैट होता है वो टर्मरिक में मौजूद जादुई कंपाउंड करक्यूमिन जो है उसकी ब्लड स्ट्रीम में एब्जॉर्प्शन बढ़ा देता है, या उसको काली मिर्च के साथ लें। ब्लैक पेपर में मौजूद जो पेपरिन होता है वो भी टर्मरिक में मौजूद करक्यूमिन की बॉडी में एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। टर्मरिक आपके पास जो हैवी मेटल्स हैं उनको डिटॉक्सीफाई कर सकता है। इन हैवी मेटल्स में लेड, मरकरी, आर्सेनिक, कैडमियम ये सब आ जाते हैं। और क्योंकि liver आपके पास मेटल्स का भी डिटॉक्सिफिकेशन ऑर्गन है, तो अगर आपके liver का फंक्शन डिक्रीज्ड है और आप डेली बेसिस पे हल्दी लेते हैं तो ये liver के फंक्शन को आपके पास असिस्ट कर सकता है। इसके साथ साथ जो आपके पास टर्मरिक है वो सेल्स में नए माइटोकॉन्ड्रिया की ग्रोथ और उनका नंबर भी इंक्रीज़ करता है। अगर आप डेली हल्दी के इस्तेमाल को इंटरमिटेंट फास्टिंग, आजकल तो वैसे भी रोज़े चल रहे हैं, उसके साथ कंबाइन कर लेते हैं तो आप सेल्स में नए माइटोकॉन्ड्रिया की ग्रोथ यानी आप सेल्स के मेटाबॉलिज्म को ज़बरदस्त तरीके से जो है वो बूस्ट कर सकते हैं। और क्योंकि एंटी इन्फ्लेमेटरी है तो आपके पास liver सिरोसिस, liver फाइब्रोसिस का ख़तरा जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। नेक्स्ट चीज़ जिसकी मैं बात करने लगी हूँ वो है आपके पास बीट्स। बीट्स को जब भी इस्तेमाल करें जूस की फॉर्म में इस्तेमाल ना करें, बीट्स को आप होल फॉर्म में इस्तेमाल करें। जब आप जूस की फॉर्म में इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो आपका इंसुलिन जो है उसको बहुत ज़्यादा स्पाइक नहीं देगी, बल्कि उसका फ़ाइबर जो है उसके आपके ये इंसुलिन लेवल्स को मेंटेन करने में, बफर करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। बीट्स की कमाल बात यह है, अगर आपके liver एंजाइम्स बहुत ज़्यादा रेस्ड आते हैं, डेली बेसिस पे आप बीट्स का इस्तेमाल करना शुरू कर दें और आप खुद ही असर देखेंगे। ये आपके एंजाइम्स को नॉर्मल करने में भी हेल्प करता है और बाइल फ्लो को भी रेगुलेट करता है। नेक्स्ट चीज़ जिसकी मैं बात करने वाली हूँ, इनफैक्ट ये फूड आइटम पूरी वीडियो डिज़र्व करता है और ये है आपके पास mushrooms. Mushrooms are loaded with glutathione. Glutathione body का सबसे पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है, सबसे पावरफुल एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट है। And the next thing is avocado. जी मैं जानती हूँ ये बहुत एक्सपेंसिव है और आप आपको इसको रोज़ खाने की ज़रूरत नहीं है अपने liver के फंक्शन को बूस्ट करने के लिए। हफ्ते में एक एवोकाडो भी काफ़ी है और उसकी रीज़न ये है कि ये भी आपके पास सबसे पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट ग्लूटाथायोन का बहुत ज़बरदस्त सोर्स है। And last but not the least, extra virgin olive oil. ये भी एक्सपेंसिव है, I know. Just one teaspoon a day of extra virgin olive oil in your salad is more than enough. Insulin sensitivity को इम्प्रूव करता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस को डिक्रीज़ करता है, fatty liver का बेहतरीन इलाज है। अगर आपको grade one grade two fatty liver test में डायग्नोज हुआ है तो अपनी डाइट से सारा जंक निकाल दीजिए और इन खानों का इस्तेमाल डेली बेसिस पर स्टार्ट करें। दो से तीन महीने के बाद अच्छी एक्सरसाइज रूटीन, स्लीप रूटीन और इन खानों के इस्तेमाल के साथ इंशाल्लाह रिजल्ट्स देखकर आप भी बहुत ज़्यादा खुश होंगे। इंशाल्लाह बहुत जल्द आप लोगों से एक और इन्फॉर्मेशनल वीडियो के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।